ये मेरे बाग का एक छोटा सा हिस्सा है जिसे मैं छोटा बाग कहता हूँ। इसमें 10 बाई 10 पर 60 पौधे लगे हुए हैं। 60 में से 40 पौधे 2020 में ख़राब हो गए थे। मैंने जब उनको लगाया तो मैंने उनको सितंबर माह में लगाया था, यानी सितंबर 20 में। अब मार्च 22 है और ये पौधा मेरा डेढ़ वर्ष का हो चुका है। अगर मैं चाहता तो ये पौधा बहुत बड़ा हो सकता था। आप इस पौधे को चारों ओर से देखिए, इसमें कितनी फुटान है, कितनी अच्छी कैनोपी बनी है और डेढ़ वर्ष के पौधे का ये देखें कितना सुंदर बना है ये तना, जो मैंने शुरू में दो शाखाएं ली थी और इतना अच्छा तना बना है। इसमें मैंने जब थिनिंग का कार्य किया था वो भी बताया था, और आप देखिए कितना सुंदर कैनोपी है इसकी। किसान साथियों, इसकी जो पिछली कटिंग की थी मैंने वो सितंबर माह में की थी। सितंबर में कटिंग करने के बाद मैंने जब इस पर कल्ले निकले तो अक्टूबर के अंत में मैंने इसकी थिनिंग भी की थी और थिनिंग कर अनावश्यक जो शाखाएं थी वो हटा दी थी। तब भी आप देखिए कि अभी पौधा कितना घना हो गया है। अगर मैं थिनिंग न करता या छटाई न करता, जो जिन शाखाओं की मुझे आवश्यकता नहीं थी वो नहीं करता, तो ये इतना घना हो जाता कि आप इसमें आर पार नहीं देख सकते थे। किसान साथियों, जो ये ग्रीन रंग है ये इस बात का सूचक है कि आपका पौधा स्वस्थ है और इसे इस टाइम बढ़वार के लिए अच्छी नाइट्रोजन मिल रही है। ये जो खेत है, सितंबर से मैंने इसमें कोई भी इस प्रकार का खाद नहीं लगाया है जो केमिकल हो, और जो भी स्प्रे मैं करता हूँ मैं सारे के सारे इसमें जैविक करता हूँ और मैं ये देखूंगा कि इससे कितना प्रोडक्शन आएगा। किसान साथियों, मैंने बताया था कि इसमें मैं जैविक का जो जैविक कीटनाशक मैंने घर पर बनाया था उसका भी प्रयोग किया है और मैंने जो बायो एजेंट थे उनका भी प्रयोग किया है, इसीलिए कोई भी रोग नहीं है। कल जब मैं बाग में घूम रहा था तो मुझे लगा कि इन पौधों पर अभी फूल आने शुरू होने वाले हैं, तो मेरे मन में एक ख्याल आया कि जिन भाइयों के इस समय डेढ़ वर्ष के पौधे हो चुके हैं, जिन्होंने सितंबर, अक्टूबर, नवंबर 2020 में पौधे लगाए थे, वो उन सब के पौधे इस समय लगभग डेढ़ वर्ष के हैं। सितंबर का पौधा था मेरा डेढ़ वर्ष का हो गया और जून में ये पौने दो वर्ष का होगा। क्या मैं इससे फसल ले सकता हूँ, और अगर ले सकता हूँ तो मुझे कौन सी फसल लेनी चाहिए? ये कई बातों पर निर्भर करती है।
अभी आप ध्यान से देखिए, इसमें जो ये शाखा थी, ये शाखा मेरी मजबूत हो गई है, पक गई है ये शाखा देखिए। और इस शाखा में ऊपर जाकर ये फरवरी से ये और कल्ले निकले हैं, ये वाले कल्ले निकले हैं। और अगर इनमें ध्यान से देखोगे तो इनमें अब ये कलियां आनी शुरू हो गई है। ये देखिए ये कलियां, और जितने भी छोटे पत्ते हैं, छोटी टहनियां हैं, उन सब में कलियां आएंगी। किसान साथियों, ये पौधा जी विलास का है। इसमें मैंने तीन वैरायटी लगाई हैं, इलाहाबादी सफ़ेदा, जी विलास और एल फोर्टी नाइन। इन कलियों को ये देखिए, इन कलियों को देखकर मैं ये सोच रहा था क्या मुझे ये फसल लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, ये है पहला सवाल। और दूसरा सवाल है कि क्या मुझे इस वर्ष इस पर फसल लेनी चाहिए, और अगर फसल लेनी चाहिए तो कौन सी लेनी चाहिए, और मैंने इसकी सितंबर माह में कटिंग क्यों की थी। किसान साथियों, अब मेरे पौधे का छत्रक निर्माण पूरा हो चुका है। मैंने ये सोचा था कि मैं इससे सर्दियों की फसल लूँगा। इस बार पता नहीं कितनी फसल आएगी, 10 किलो भी हो सकती है, 20 किलो भी हो सकती है प्रति पौधा, लेकिन मैं फसल अवश्य लूँगा। और जब मैं फसल लूँगा तो मैं इसकी मई के प्रथम सप्ताह में कटिंग करूँगा। जब मैं कटिंग करूँगा और सर्दियों की फसल लूँगा तो मेरे सामने दो सवाल होंगे। एक, जो ये आपकी जो कलियां आ रही हैं नई वाली, इनका क्या होगा? क्या मुझे ये हटानी पड़ेंगी या रखनी पड़ेंगी, या मेरे कटिंग के टाइम ये अपने आप ही स्वतः समाप्त हो जाएंगी? पहला सवाल। इसका उत्तर मैं बताता हूँ कि जब मैं इसकी कटिंग करूँगा तो ये जो ये शाखाएं हैं, ये देखिए, चूँकि इनकी डिस्टेंस 10 बाई 10 है तो मैं इस शाखा को यहाँ पर 4 इंच रखकर ही कटिंग करूँगा। जितनी भी ये शाखाएं हैं, जो भी शाखाएं ये बन चुकी, इनको यहाँ से कटिंग करूँगा। और जब मैं यहाँ से कटिंग करूँगा तो अभी एक डेढ़ माह में इन पर ये अगर फूल आएगा भी, बनेगा भी, ये अभी निकलनी शुरू हुई हैं, अगर बनेगा भी तो मैं इन्हें हाथ से तुड़वा दूंगा। और उस टाइम जब मैं ये कटिंग करूँगा तो ये पूरी की पूरी टहनी मेरी समाप्त हो जाएगी और मेरा छत्रक का काम भी पूरा हो जाएगा। और इस पक्की हुई टहनी से जो नई शाखाएं निकलेंगी उनसे मैं सर्दियों की फसल लूँगा। ये था आपके पहले प्रश्न का जवाब। दूसरा सवाल ये है कि क्या हमें इसमें खोरा लगाना चाहिए? किसान साथियों, इसमें मैंने फरवरी में खाद लगवाया था।
फरवरी में खाद लगाने का मतलब है कि मैं अब इसमें बहुत ज़्यादा खाद नहीं लगाऊंगा, केवल जो ड्रिपर होगा वहाँ पर थोड़ी सी मैं वर्मी कंपोस्ट डालूंगा। वर्मी कंपोस्ट डालकर वहाँ पर पानी चलाऊंगा और इसमें खोरा लगाने की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है। उसके दो कारण हैं, न तो मैं पानी बंद कर सकता क्योंकि पौधे छोटे हैं, अभी ताव सहन करने के लिए उपयुक्त नहीं है, तो मैं बराबर पानी देता रहूँगा, पौधे बढ़ते रहेंगे, मेरी शाखा मजबूत होगी, इसमें अच्छी तरह से रस भर जाएगा। और जब मैं मई के पहले सप्ताह में कटिंग करूँगा तो मजबूत हो चुके होंगे और पौधे और बड़े, कम से कम भी ये शाखाएं और बड़ी हो जाएगी। ये था मेरा आपके दूसरे सवाल का जवाब। यानी हमें दो वर्ष से छोटे पौधों पर खोरा नहीं लगाना चाहिए, उनसे हमें वैसे ही कोशिश करनी चाहिए कि हमें फल मिल जाए। तीसरा सवाल, क्या हमें पानी बंद करना चाहिए इनका? नहीं किसान साथियों, अभी हमें पौधे का स्ट्रक्चर बनाना है, पौधे को बड़ा करना है, उसकी शाखाएं मजबूत करनी है। जितनी अच्छी बढ़वार होगी उतनी ही अंदर से टहनियाँ मजबूत होंगी। पौधा सही चल रहा है, आप इसमें भरपूर नाइट्रोजन देते रहिए और जो आपका जैसा स्लरी है उसका स्प्रे करिए, जीवामृत का स्प्रे करिए, कोई नुकसान नहीं होगा। और मई के प्रथम सप्ताह में जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो भी मैं दिखाऊंगा आपको। किसान साथियों, अगर बाग बहुत बड़ा है तो आप ये कोशिश न करें कि आप हाथ से चूट देंगे, और इतने छोटे पौधे में मैं सजेस्ट नहीं करता, मैं नहीं सलाह देता कि आप यूरिया का स्प्रे करें। आप कटिंग करिए, कटिंग 10 दिन पहले भी हो सकती है। अगर पहली मई से पहले लग रहा है फूल आ गए तो आप कटिंग थोड़ा 10 दिन पहले भी कर सकते हैं। खोरा लगाने की बहुत आवश्यकता नहीं है। हाँ, जब आप कटिंग कर लें तो उससे पाँच करीब एक हफ्ता पहले पानी न दें और कटिंग के 2-3 दिन बाद आप उसमें पानी छोड़िए। खाद आप दे सकते हैं, अगर आपके पास प्रचुर मात्रा में पानी है तो खाद देकर पानी लगाइए, और अगर पानी की कमी है तो पहली बरसात होने के बाद में पानी लगाइए। किसान साथियों, जब मैं इस बाग की कटिंग करूंगा, इसमें जो मेरे 20 पौधे हैं उनमें से भी मैं कुछ को दिखाता हूं कि मैं पौधे बड़े थे और मैंने उनकी कटिंग कर बरसात की फसल ली है, ताकि उनसे मैं दो फसल ले सकूं। एक बरसात की, ये मेरा ताइवान पिंक ग्राफ्टेड का पौधा है, इस पर भरपूर कलियां शुरू हो गई हैं, बस आने वाली हैं कलियां। जो बड़े पत्ते हो चुके हैं उन पर देखिए ये शुरू हो गई हैं। मैं इससे बरसात की फसल भी लूँगा और फिर मई में जब ये बड़ी हो जाएंगी तो लगभग जून में इसकी कटिंग करूँगा, ताकि मेरी सर्दियों की फसल भी आए।
किसान साथियों, ये थी एक मेरी छोटी सी प्रस्तुति कि अगर आपके पौधे डेढ़ वर्ष के हैं तो उनमें फसल प्रबंधन किस प्रकार करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में मुझे अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।